Hello friends, welcome back to my channel. मैं संध्या और आप देख रहे हो Sandhya Silai design. Friends, आज के इस वीडियो में हम लोग सीखने वाले हैं बैक नेक design, बहुत ही ब्यूटीफुल। तो केवल लेस से यहाँ पर हम लोग design करेंगे, ज़्यादा कुछ हमें यहाँ पर नहीं चाहिए। तो इसके लिए देखो, सबसे पहले हमको अपनी विड्थ ले लेनी है ढाई इंच और लंबाई आपको जितनी भी लेंथ रखनी है नेक की उतनी, उसमें से हाफ इंच प्लस करके लाइन खींच लीजिएगा। अब नीचे की साइड हम हाफ इंच अंदर की साइड को और बढ़ा लेंगे, यानी कि हम पूरा तीन इंच नीचे की साइड लेके और इस तरह से तिरछी लाइन ड्रॉ कर लेंगे। आप देख रहे हो कैमरे पे, ठीक है, वीडियो पे आपको अच्छे से दिख रहा है। इस तरह से ये हमने यहाँ पर लाइन ड्रॉ कर लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर हम ऊपर से नीचे की साइड छः इंच पर निशान लगाएंगे। अगर आपका जैसे गला थोड़ा कम लेंथ में है तो उसको आप छः से पाँच कर दीजिएगा ये वाली निशान, ठीक है। अब हमको क्या करना है, यहाँ पर हल्का सा इस तरह से अपने design का पैटर्न ड्रॉ कर देना है। इस तरह से हमने यहाँ पर अपना पैटर्न ड्रॉ कर लिया है। अब जैसे हमने पैटर्न ड्रॉ किया हुआ है वैसे ही इसकी कटिंग कर लेंगे। तो इस तरह से ये हमने इसकी कटिंग पूरी कंप्लीट कर लिया है। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, अपना मेन फैब्रिक ले लेंगे। मेन फैब्रिक के सीधे साइड में अपना अस्तर वाला कपड़ा रखेंगे बिल्कुल सेंटर पर। और बस यहाँ पर जैसे हमने अपना design पैटर्न ड्रॉ किया हुआ है वैसे ही यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो बिना बकरम के साथ में हम यहाँ पर अपना design तैयार करेंगे, कोई भी पेपर पेस्टिंग नहीं लग रहा है, बिल्कुल अच्छी फिनिशिंग भी आएगी यहाँ पर। तो देखो इस तरह से हमने यहाँ पर कट कर लिया है, वो सॉरी सिलाई लगा लिया है। अब हम यहाँ पर इस तरह से बिल्कुल अपने अस्तर वाले कपड़े के बराबर से इसको कट कर देंगे। इस तरह से कट करने के बाद कहीं कहीं पर यहाँ पर बीच में हम कट लगा लेंगे, जिससे कि फिनिशिंग के साथ में ये अंदर की साइड को फोल्ड हो जाएगा। अब हम क्या करेंगे, इसको अंदर की साइड को पूरा फोल्ड कर देंगे अच्छी फिनिशिंग के साथ में। तो इस तरह से ये हमने इसको अच्छी फिनिशिंग के साथ में फोल्ड कर लिया है। अब हम ऊपर से यहाँ पर सिलाई लगा लेंगे। तो ऊपर से सिलाई लगाने के बाद और भी अच्छी फिनिशिंग आ जाती है, इसलिए हमें यहाँ पर सिलाई ज़रूर लगाना चाहिए। तो ये हमने सिलाई लगा के कंप्लीट कर लिया है, आप देख सकते हो। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, मेन फैब्रिक और अस्तर वाले फैब्रिक को बड़ी बखिया की सहायता से हम यहाँ पर इसको सिलाई लगा लेंगे, यानी कि मेन फैब्रिक और अस्तर वाले फैब्रिक को पूरा जोड़ लेंगे। जोड़ने के बाद हम क्या करेंगे, जो भी एक्स्ट्रा वाला कपड़ा है उसे हमें कट करके निकाल देना है, बिल्कुल अपने अस्तर वाले कपड़े के बराबर से। अब इसके बाद यहाँ पर जैसे हमने अपनी design ड्रॉ किया हुआ है, पहले ऊपर वाली design पर हम यहाँ पर लेस से design कंप्लीट कर लेंगे। तो लेस में हमेशा दो सिलाई दोनों साइड लगानी है, ठीक है। अब सेम ऐसे ही दूसरा लेस ले लेंगे, उससे थोड़ी सी दूरी, आप देख पा रहे हो वीडियो में, थोड़ी सी दूरी लगा रखते हुए यहाँ पर हम दोबारा से लेस लगा लेंगे इस तरह से। सेम ऐसे ही दूसरी साइड भी हमने लगा लिया है। अब इसके बाद यहाँ पर दूसरी लेस लेंगे जिसको हम इस तरह से कुछ design करेंगे। तो केवल गले पे नहीं, थोड़ा सा हमें बिल्कुल आर्म होल के पास से इस लेस को रखना है और सिलाई लगाते जाना है पूरे ही गले पे।
तो इसके बाद जैसे हमारा पैटर्न ड्रॉ है वैसे ही आपको लेस को मोड़ते जाना है और ऊपर से सिलाई लगानी है। तो डबल सिलाई यहाँ पर पहले एक बार सिलाई लगा लेंगे और एक बार दोबारा से फिर सिलाई लगा लेंगे। मैंने यहाँ पे दिखाया नहीं है लेकिन मैंने सिलाई लगाई है, ठीक है। तो आपको भी सिलाई लगा लेना है दोनों साइड लेस में। अब सेम तरीके से हम यहाँ पर दोबारा से फिर से सिलाई लगा के कंप्लीट कर लेंगे, यानी कि डबल लेयर में हम अपनी लेस लगा लेंगे। तो लेस से इस तरह से ये हमने यहाँ पर अपनी design बना के तैयार कर लिया है, आप देख सकते हो। अब इसके बाद हम क्या करेंगे, जो हमारे डॉट होते हैं डॉट को इस तरह से पकड़ेंगे और यहाँ पर हम सिलाई लगा लेंगे। तो दोनों डॉट हमें यहाँ पर कंप्लीट कर लेना है डबल सिलाई लगा के। तो इस तरह से ये हमने यहाँ सिलाई लगा लिया है। इसके बाद ये मैंने लटकन बना के तैयार किया हुआ है, जिसकी वीडियो आपको मिल जाएगी एक दो दिन में, मेरे चैनल पे ही अपलोड होगी। अगर आपने अभी तक मुझे सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। शायद आप जब वीडियो देख रहे हो तो शायद वीडियो अपलोड भी हो चुकी होगी, तो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में वीडियो वो वीडियो की लिंक मिल जाएगी, ठीक है, लटकन की। तो इस तरह से ये हमारा बैक नेक design बनके कंप्लीट हो गया है। पसंद आया है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक, शेयर एंड चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। Thank you.